हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है सलीम और आप मेरे साथ जुड़े हो EFE Academy Jaipur में। आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत है। हम लोग धीरे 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 करके अपना जो मेन टारगेट है उसके सा, सामने आ गए हैं अब, है ना। बहुत सारे ग्राउंड, बहुत सारी चीज़ें हम लोगों ने कर ली हैं, बहुत सारी बच रही हैं जो हम लोगों ने करनी है, ठीक है। तो मैं आपकी इसके लिए मदद करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन भाई आप लोगों को भी थोड़ी सी हिम्मत रखनी होगी, माइंड को सेट करना होगा ताकि हर एक चीज़ आपको अच्छे से समझ में आ जाए। चलो बिना टाइम वेस्ट करे आज का जो हमारा टॉपिक है उसे हम लोग शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आप लोग ऑनलाइन के साथ साथ मेरे से जनी सलीम से आप ऑफलाइन पढ़ना चाहते हो तो हमारी EFE Academy में आप लोग जुड़ सकते हो। ये नीचे नंबर दे रखा है, इसे आप लोग देख सकते हो। और इसके साथ आप लोग ऑफलाइन बैच के साथ भी हमारे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। चलो आज का हम लोग जो टॉपिक है बहुत ही अच्छा सा छोटा सा टॉपिक है जिसे हम लोगों ने शुरू करना है। अब हम लोग अपने टॉपिक को शुरू करते हैं, ठीक है। हाँ जी, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टेबल टेनिस। क्या है? टेबल टेनिस है। पीछे देख रहे हो कि भाई टेबल टेनिस है, है ना। तो जो आज का हमारा टॉपिक है वो है टेबल टेनिस। टेबल टेनिस में भाई अब सबसे पहले हम लोगों ने ये देखना है कि इसकी हिस्ट्री क्या है, इसकी हिस्ट्री क्या है टेबल टेनिस की। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो टेबल टेनिस गेम है वो इंडोर गेम है। क्या है? इंडोर गेम है। तो साइज थोड़ा बड़ा कर लिया जाए। हाँ, तो ये क्या है? इंडोर गेम है भाई। इंडोर और आउटडोर में क्या फर्क है आप लोगों को इतना तो पता ही होगा कि जो चीज़ चार दीवारी के अंदर खेली जाए उसे हम लोग इंडोर गेम बोलते हैं, जो चार दीवारी से बाहर खेली जाए उसे आउटडोर बोलते हैं। तो सबसे पहले इस गेम की शुरुआत कहाँ पे हुई और कब हुई? तो जी इसकी शुरुआत इंग्लैंड में हुई थी नाइनटीन सेंचुरी में। कब हुई थी? नाइनटीन सेंचुरी में हुई थी यहाँ पे, ठीक है।
तो जो इस गेम को इन्वेंट किसने किया करा था? सबसे पहले क्या क्वेश्चन है कि इस गेम को इन्वेंट किसने करा था? तो वो थे डेविड फोस्टर। कौन थे? डेविड थे। आप लोगों ने डेविड याद रखना है कि भाई डेविड थे जिन्होंने इस गेम को बनाया था। किसने बनाया था? डेविड ने बनाया था। कब बनाया था? उन्नीसवीं सदी में बनाया था। और कहाँ पर बनाया था? कि भाई साहब इंग्लैंड में बनाया था। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो अब इस गेम के साथ क्या है, इस गेम के अलग अलग समय पे अलग अलग नाम रहे हैं। तो अब हम लोगों ने ये देखना है कि भाई सबसे पहले क्या नाम था। तो सबसे पहले इस गेम का नाम था विफ वैफ। क्या था? विफ वैफ। और इसका पहला नाम क्या था? विफ वैफ नाम था। ये याद रखना। क्या है? टेबल टेनिस में सबसे पहले टेबल टेनिस का जो नाम था वो था भाई विफ वैफ। क्या था? विफ वैफ था। ठीक है जी। फिर 1901 में इसका नाम चेंज कर दिया गया। 1901 में इसका नाम चेंज कर दिया गया। फिर इसका नाम क्या रख दिया गया? पिंग पोंग। क्या रख दिया गया? पिंग पोंग। और कब रखा? 1901 में। ठीक है। फिर उसके बाद असल में इसे अपना नाम कब मिला? तो 1920 में इसे अपना असल में नाम मिला, जो क्या है? टेबल टेनिस है। क्या नाम है भाई? टेबल टेनिस है। कब मिला? 1920 में। इस बात को भूल मत जाना। अब हम लोगों ने कौन कौन सी बातें करी कि भाई ये क्या है? इंडोर गेम है। इंग्लैंड में शुरू हुई थी। कब हुई थी? उन्नीसवीं सदी में। किसने बनाया था? डेविड ने बनाया था। पहला नाम क्या था? विफ वैफ था। फिर उसके बाद दूसरा नाम क्या पड़ा 1901 में? पिंग पोंग पड़ा। फिर उसके बाद आखिर में लास्ट में इसका जो नाम है 1920 में क्या पड़ गया भाई? टेबल टेनिस पड़ गया। ठीक है जी, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलो आगे देखते हैं। उसके बाद अब टेबल टेनिस की जो एसोसिएशन है वो कब बनी और कैसे बनी। ठीक है, ये दो चीज़ें हैं कि टेबल टेनिस की एसोसिएशन और फेडरेशन कब बनी। जो इसकी एसोसिएशन थी वो कब बनी थी? 1901 में। अब एसोसिएशन पे क्वेश्चन कम आते हैं, ऐसा नहीं है कि भाई एसोसिएशन पूछेंगे, वो हमेशा ही फेडरेशन के बारे में पूछते हैं कि भाई फेडरेशन कब बनी होगी। क्या है कि भाई फेडरेशन कब बनी होगी। तो यही एसोसिएशन उसके बाद इंटरनेशनल फेडरेशन में बदल गई थी, टेबल टेनिस इंटरनेशनल फेडरेशन में बदल गई थी लगभग 1926 के आसपास। ठीक है, क्या है? 1926 के आसपास। और उसके बाद जो इसका वर्ल्ड चैंपियनशिप थी, वर्ल्ड चैंपियनशिप का मतलब क्या है कि भाई इंटरनेशनल मैच जहां हम वर्ल्ड चैंपियनशिप कब करवाई गई थी, वो 1926 में ही करवाई गई थी। और कहां पर थी वो? लंदन में थी। क्या थी? लंदन में थी। अब नेक्स्ट क्या है? एवोल्यूशन। अब एवोल्यूशन का मतलब क्या होगा? बदलाव, कि भाई कब क्या हुआ और कैसे हुआ। तो इसमें क्या है, 1926 में एक मीटिंग करी गई जो कहाँ पर हुई थी? बर्लिन और लंदन में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? बर्लिन और लंदन में हुई थी एक मीटिंग जो 1926 में करी गई। तो उसमें क्या बना, वो इंफॉर्मेशन दी गई कि भाई इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन को बनाया जाए। हम लोगों ने पीछे पढ़ लिया है कि इंटरनेशनल टेबल, टेबल फेडरेशन बनी थी टेबल टेनिस की, और इसकी जो मीटिंग थी वो 1926 में ही हुई थी। फिर उसके बाद क्या है, फर्स्ट वर्ल्ड चैंपियनशिप करवाई गई। कहाँ पर हुई थी? लंदन में 1926 में, ये हम लोगों ने पहले देख लिया है। अब ओलंपिक में ये कब आई? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहीं से आता है कि भाई टेबल टेनिस की जो गेम है वो ओलंपिक में कब आई? तो ओलंपिक में जो ये गेम आई थी वो 1988 में आई थी। कब आई थी? 1988 में ये गेम आई थी, ठीक है। फिर उसके बाद टेबल टेनिस को आप कौन-कौन से नाम से जानते हैं? पहले ही हम लोगों ने ये बात कर ली है, पिंग पोंग, विफ वैफ। क्या है? पिंग पोंग और पिफ वैफ के नाम से इसे हम लोग जानते हैं। और इसमें जो प्लेयर्स हैं वो दो या चार प्लेयर्स खेलते हैं, जो क्या है, लाइट वेट बॉल को हिट करते हैं। क्या है? लाइट वेट बॉल को हिट करते हैं। अब उस बॉल का वेट क्या होगा, कैसी दिखती है और मेन रूल क्या है, वो हम लोग आगे देखते हैं। नेक्स्ट चलते हैं। अब उसके बाद ये आपका हिंदी वर्जन है कि भाई कब और कहाँ पर कैसे विकास हुआ, आप लोग इसे पढ़ सकते हो कि 26 में, 1926 में क्या थी, बर्लिन में मीटिंग हुई थी, जिसमें क्या था, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ का गठन करा गया, जिसमें उसके बाद क्या हुआ, वर्ल्ड चैंपियनशिप करवाई गई। फिर उसके बाद जो टेबल टेनिस है उसे कौन-कौन से नाम से जाना जाता है, पिंग पोंग नाम से, विफ वैफ नाम से। और उसके बाद इसमें जो प्लेयर खेलते हैं वो क्या है, दो प्लेयर या चार प्लेयर खेलते हैं। अब दो और चार कैसे खेलते हैं, जब दो प्लेयर खेलते हैं उसे सिंगल गेम बोलते हैं, जब चार प्लेयर खेलते हैं उसे डबल गेम बोलते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है भाई, इस गेम को कितने लोग खेलते हैं, इस गेम को कितने गेम खे-, लोग खेलते हैं? तो ये अनुमान लगाया जाता है कि भाई 40 मिलियन लोग इस गेम को खेलते हैं। इतनी ज़्यादा फेमस गेम है ये कि 40 मिलियन, मिलियन लोग इस गेम को खेलते हैं। कितने? 40 मिलियन लोग खेलते हैं। अब क्यों खेलते हैं? क्योंकि भाई ये एक गेम ऐसी है कि जिसके लिए हम लोगों को कोई स्पेशल क्या है, मेंटेन कोई चीज़ को नहीं करना पड़ता। टेबल लाओ, घर पे रखो और खेल लो। तो ये अनुमान है कि भाई हर लो 40 मिलियन लोग इस गेम को खेलते हैं। और ये वैसे जो गेम है वो चाइना में बहुत पॉपुलर है। क्या है ये गेम, क्या है, चाइना में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। अब चाइना में पॉपुलर गेम क्यों है? क्योंकि वहाँ के लोग क्या हैं, घरों में ज़्यादा रहते हैं, उनके पास इतनी जगह नहीं होती और फिर वो क्या करते हैं, छोटी से छोटी गेम चूज़ करते हैं कि जिसके लिए उनको कहीं बाहर ना जाना हो। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं। उसके बाद है भाई टेबल टेनिस के नियम क्या क्या हैं। अब टेबल टेनिस के नियम हम लोगों ने सीखने हैं क्या हैं। सबसे पहले तो टेबल है, सबसे पहले क्या है, टेबल है। अब जो टेबल है, जो उसकी लेंथ रहेगी वो रहेगी 2.74 मीटर। क्या है, टेबल की जो लेंथ है वो रहेगी 2.74 मीटर। और उसके बाद जो इसकी विड्थ है वो कितनी रहेगी, 1.525 मीटर। क्या वो चौड़ा कितना रहेगा, एक बवंजा चौड़ा रहेगा। और उसके बाद ये धरती से इसकी हाइट रहती है, आसमान में ये होता है थोड़ा सा, तो वो क्या है, छिहत्तर सेंटीमीटर होता है। कितना होता है, छिहत्तर सेंटीमीटर, सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर ये क्या है, आसमान में होता है। आगे हम लोग इसे बनाते हैं और देखते हैं कि भाई ये कैसा दिखता है। ठीक है, ये कुछ इस तरह से दिखता है। ठीक है, अगर आप लोग देख रहे हो तो ये टेबल कुछ इस तरह से दिख रहा है, ऐसे ही है ना, हम लोगों ने देखा है तो ये इस तरह से दिख रहा है। तो जो इसकी लेंथ है वो है 2.74 मीटर। क्या है, 2.74 मीटर है। और जो इसकी विड्थ है इस तरह से 1.525 मीटर है। ठीक है जी, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। फिर इसकी जो ऊंचाई है, अगर आप लोग देखोगे तो ये इसकी ऊंचाई बना रखी है ना, और ये ओलंपिक के रिंग्स बना रखे हैं यहाँ पे इस तरह से। तो जो इसकी ऊंचाई है वो है छिहत्तर सेंटीमीटर। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, इजी है। हम लोगों ने क्या सीखा, लेंथ सीखी, जो लेंथ क्या है 2.74 मीटर है। फिर हमने विड्थ देखी जो है 1.52 मीटर है। फिर उसके बाद हम लोगों ने हाइट देखी टेबल की कितनी है, और हाइट कितनी है, 76 सेंटीमीटर इसकी हाइट है, छिहत्तर सेंटीमीटर इसकी हाइट है। आई होप आपको यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। अब नेक्स्ट चलते हैं भाई, टेबल टेनिस का जो नेट रहता है, अब जो, जो टेबल टेनिस का नेट रहता है उसकी डिमेंशन क्या रहेगी। अब हम लोगों ने क्या पढ़ना है, टेबल टेनिस के नेट की डिमेंशन देखनी है। तो इसमें आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी है कि जो इसकी हाइट है, जो इसकी हाइट है वो क्या है, पंद्रह पॉइंट टू, लगभग पंद्रह सेंटीमीटर इसकी हाइट रहती है। अब आपको अगर क्वेश्चन भी आ जाता है कि टेबल टेनिस के नेट की जो हाइट है वो कितनी है, पंद्रह आ जाए, पंद्रह पॉइंट पच्चीस आ जाए, पंद्रह चौबीस आ जाए, जो भी आए जो पंद्रह के आसपास रहेगी वो आपकी हाइट सही होगी। इसका रीज़न क्या है कि कुछ लोगों ने इंटरनेशनल लेवल से पढ़ते हैं, कुछ लोग क्या है जो हमारी लोकल बुक्स होती है उसमें से पढ़ लेते हैं, तो उसमें थोड़ी सी फ्लक्चुएशन आ जाती है। फ्लक्चुएशन का मतलब क्या होता है कि कोई एक सेंटीमीटर ज़्यादा लिख देता है, कोई एक सेंटीमीटर कम लिख देता है। तो हम लोगों ने पंद्रह याद रखना है कि भाई पंद्रह सेंटीमीटर तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। अब उसके बाद जितना टेबल है उतना ये नेट रहेगा, जितना टेबल है उतना ये नेट रहेगा। आप लोगों को टेबल मैंने बताया है कितना है, जो उसकी विड्थ है एक पॉइंट, लेकिन जो ये आप लोग सपोर्ट देख रहे हो, जो ये आप सपोर्ट देख रहे हो दोनों साइड है, ये क्या होती है, टेबल से छः इंच साइड पे होती है। मतलब कि भाई ये पीछे रहेगी ऐसे करके और ये रहेगी छः इंच, छः इंच साइड पे रहेगी जो इसके पोल रहते हैं। नेट की सेम रहेगी, लेकिन जो जो सपोर्ट लगती है वो छः इंच क्या है बाहर रहती है, ताकि नेट अच्छे से लग सके, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं, उसके बाद है बॉल। भाई अब बॉल का मतलब क्या है, बॉल क्या है, जिस गेंद के साथ आप लोगों ने खेलना है। ये मैं आपको यहाँ पे आप लोग देख रहे हो, ये क्या है, बॉल है। अब इस बॉल का सबसे पहले तो क्या है, ये गोल होनी चाहिए। अब दूसरी बात क्या है, जो इसका डायामीटर है, जो इसका डायामीटर है वो 40 एम एम होना चाहिए। कितना होना चाहिए, 40 एम एम। यहाँ पे लिखा भी होगा, ये लिख रखा है कि भाई जो डायामीटर है वो क्या है, 40 एम एम होना चाहिए। फिर उसके बाद क्या है, जो बॉल है आपकी सिलोलॉइड मटेरियल से बनी होनी चाहिए। सिलोलॉइड मटेरियल का मतलब क्या होता है कि भाई ये जो बॉल है वो क्या है, किसी प्लास्टिक के अच्छे मटेरियल से बनी होनी चाहिए, जो क्या है लाइट वेट हो। क्या है, लाइट वेट हो। और उसके बाद जो इसका वेट रहता है वो होगा आपका, जो वेट है बॉल का दो पॉइंट सत्तर ग्राम। क्या है, दो पॉइंट सत्तर ग्राम आपका इसका वेट रहेगा। यहाँ पे लिख रखा है वेट कितना है, दो पॉइंट सत्तर ग्राम, ठीक है जी। अब उसके बाद इसके जो कलर हैं, या तो वो रहेगा वाइट या रहेगा ऑरेंज, दो कलर यूज होते हैं इंटरनेशनल लेवल पे अगर हम लोग देखें, या होगा वाइट या होगा ऑरेंज, ठीक है जी। यहाँ पे लिख रखा है कि क्या है, वाइट और ऑरेंज कलर होगा एंड मैट।
ठीक है। अब इसका रीज़न क्या है कि भाई ये दो कलर होने चाहिए क्योंकि ये इंडोर गेम है। इन दोनों कलर्स को देखने के बाद ही जो प्लेयर होता है उनकी जर्सीज अलॉट करी जाती है, उनकी किट अलॉट करी जाती है कि ये अगर मैंने वाइट किट डाल ली, सपोज करो मैंने वाइट किट डाल ली और मैं बाल भी वाइट ले रहा हूँ, और जैसे ही मैं टॉस करूँगा हिट करने के लिए तो सामने वाले प्लेयर को पता नहीं चलेगा कि बॉल पे कब हिट करी। यही रीज़न है कि वाइट और ऑरेंज कलर की बॉल रहेगी, इसके बिना कोई और कलर इसमें यूज़ नहीं किया जाता। और जो इसका डायामीटर है वो 40 एम एम रहेगा, जो इसका वेट है वो 2.70 ग्राम रहेगा। यहाँ तक कोई कन्फ्यूज़न आपको अगर है तो आप कमेंट छोड़ सकते हो, पूछ सकते हो। चलो आगे चलते हैं। अब उसके बाद है रैकेट। अब क्या है, रैकेट है। तो रैकेट आप लोग देख रहे हो, ये है हमारा रैकेट। अब रैकेट किसी भी साइज का, किसी भी शेप का और किसी भी वेट का हो सकता है, लेकिन, लेकिन क्या है वो फ्लैट होना चाहिए और रिग्ड होना चाहिए। यहाँ पे लिख रखा है किसी भी साइज का, किसी भी शेप का, किसी भी वेट का रैकेट ले सकते हो आप लोग, लेकिन वो क्या है, फ्लैट और रिग्ड होना चाहिए। भाई फ्लैट होना चाहिए, ठीक है जी। और इसके बिना इसमें क्या है, 85% made from wood. 85% made from wood का मतलब क्या है कि भाई 85% ये लकड़ का बना होना चाहिए। कोई इसका वेट मैटर नहीं करता, कोई इसका साइज मैटर नहीं करता और कोई इसका कलर मैटर नहीं करता है, ठीक है। और उसके ऊपर आप लोग अगर देखोगे तो ये वाली क्या है, रबड़ लग रखी है इस पे, क्या है पूरी की पूरी क्या है, रेड कलर की रबड़ है, ठीक है। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है, चलो आगे चलते हैं। उसके बाद है भाई पॉइंट कब मिलता है। अब बारी आ गई पॉइंट कब मिलता है। पॉइंट का मतलब क्या है कि मान लो एक टीम यहाँ पे है, ये बना टेबल, ठीक है, ये, ये हम लोगों ने टेबल बना दिया, यहाँ पे मान लो नेट लगा दिया, ठीक है, ए टीम बी टीम। अब पॉइंट का मतलब क्या है कि जब ए टीम सर्विस करेगी तो वो पॉइंट कैसे लेगी, जब बी टीम सर्विस करेगी वो पॉइंट कैसे लेगी। तो सबसे पहला जो पॉइंट है, if an opponent fails to make a correct service. अब इसका मतलब क्या है कि भाई जब विरोधी क्या है, फेल हो जाता है अपनी सर्विस को अच्छे से करने के लिए। अब इसमें अच्छे से करने के लिए क्या मतलब है, यहाँ से सर्विस हुई, मैंने यहाँ से सर्विस करी और मेरी बॉल नेट में फंस गई, तो क्या है, पॉइंट क्या है, बी टीम को दिया जाएगा एक पॉइंट, ठीक है, बी टीम को पॉइंट दिया जाएगा। उसके बाद क्या है, if an opponent fails to make a correct return. अब इसका मतलब क्या है कि भाई ए वाले ने सर्विस करी और बी वाले से वो बॉल उठाना हो, बी वाला उस गेम को, बॉल को उठा ना सका हो, फेल हो जाए उठाने में, तो वो भी क्या है, फेल हो जाएगा और पॉइंट क्या है, ए टीम को दे दिया जाएगा। अब नेक्स्ट क्या है, if the ball pass over his or her court beyond his or her end line without touching his or head court after being struck an opponent. अब इसका सिंपल मतलब है, इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको पढ़ के बता दिया। सिंपल मतलब है कि अगर प्लेयर की बॉल सामने वाले प्लेयर को ना टच करे, उसके रैकेट को टच ना करे, उसके रैक कोर्ट को टच ना करे, जैसे ही सर्विस करी वो बॉल उसके कोर्ट से बाहर चले जाए, फिर भी पॉइंट क्या है, ओपोनेंट को मिलता है। क्या है पॉइंट, क्या है, ओपोनेंट प्लेयर को मिलता है। अब नेक्स्ट क्या है, उसके बाद क्या है, after being struck by an opponent pass through the net between the net and the net post between the net और एनी प्लेइंग सरफेस। अब इसका मतलब क्या है कि जब भाई बॉल को मारा जाता है, बॉल को फेंका जाता है, उसके बाद वो बॉल नेट में फंस जाए, नेट के साइड पे जो पोस्ट लगते हैं उसमें फंस जाए, या फिर नेट को टच करके बाहर गिर जाए, ठीक है, तो उस समय भी पॉइंट ओपोनेंट को दिया जाता है। उस समय भी पॉइंट क्या है, ओपोनेंट प्लेयर को दिया जाता है। अब नेक्स्ट है ओपोनेंट ऑब्स्ट्रक्ट द बॉल। अब इसका मतलब क्या है कि जब कोई प्लेयर बॉल को फंसा देता है, फंसा देने का मतलब पहले वाले पॉइंट पे ही आ जाओ कि जब कोई प्लेयर बॉल को क्या करता है, नेट में रोक देता है या फिर पोल पे लगा देता है, उस समय भी पॉइंट क्या है, विरोधी खिलाड़ी को दे दिया जाता है। अब नेक्स्ट चलते हैं, अब गेम कितने पॉइंटों की होती है। अब गेम कितने पॉइंटों की होती है, तो इसमें भाई जो गेम है वो 11 अंकों की होती है। क्या है, 11 अंकों की गेम होती है, 11 पॉइंट्स की गेम होती है। और इसमें जो जिसने सबसे पहले, जब मान लो 10 पॉइंट हो गए तो उसके बाद उनको 2 पॉइंट लेने पड़ेंगे, फिर वो जीतेंगे। मतलब क्या है कि इसमें 2 पॉइंटों का डिफरेंस होना चाहिए जीतने के लिए। सिंपल है कि भाई गेम जो है वो 11 पॉइंटों की होगी, ठीक है। अगर एक ने 10 ले लिए, दूसरे के 9 है, उसके बाद इसने 1 पॉइंट और लेना है और ये क्या है 11 पॉइंट कर देगा और ये सेट को क्या है जीत जाएगा, ये सेट को फिर जीत जाएगा। अब उसके बाद अब मैच क्या होगा? अब मैच में भाई ऐसा नहीं लिख रखा रूल बुक में कि तीन सेट लगेंगे, पाँच सेट लगेंगे या सात सेट लगेंगे। उन्होंने क्या लिखा है कि भाई any odd number of set game, any odd number of game के द्वारा आप लोग क्या है मैच को कर सकते हो। जैसे तीन सेट, पाँच सेट, ठीक है, तीन सेट लगा लो, पाँच सेट लगा लो ग्यारह के, और उसके बाद ये मैच क्या है हमारा चलता जाएगा। अब उसके बाद है हमारा इक्विपमेंट कौन कौन से होंगे और प्लेइंग कोर्ट कैसा होगा, ठीक है। अब उसमें हर एक इक्विपमेंट क्या है अप्रूव्ड एंड ऑथोराइज्ड होंगे। अब इसका मतलब क्या है, जो इसकी फेडरेशन बनी हुई है, जो इसकी फेडरेशन बनी हुई है उस फेडरेशन के अकॉर्डिंग ही अपना इक्विपमेंट होना चाहिए। अगर वो अपनी फेडरेशन के अकॉर्डिंग इक्विपमेंट नहीं बनता है तो हम लोग उस इक्विपमेंट के साथ नहीं खेल सकते। क्या है, हम लोग उस इक्विपमेंट के साथ नहीं खेल सकते। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलो आगे चलते हैं। उसके बाद है प्लेइंग क्लोथ्स। प्लेइंग क्लोथ्स का मतलब क्या है कि भाई अब कपड़े कौन कौन से यूज होंगे। तो सबसे पहले क्या है प्लेयर के लिए क्या है, शॉर्ट स्लीव और स्लीवलेस शर्ट होगी, शॉर्ट्स होंगी, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, स्पोर्ट्स आउटफिट होगी, सॉक्स होंगे और प्लेइंग क्या है शूज होंगे। Other garments such as part of all track suit shall not be worn during play except the permission of the referee. आप लोग ट्रैक सूट वगैरह पहन सकते हो, लेकिन रेफरी की परमिशन लेनी पड़ेगी। वो परमिशन देगा नहीं देगा वो उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। अब नेक्स्ट चलते हैं। उसके बाद क्या है, प्लेइंग कंडीशंस। अब प्लेइंग कंडीशंस में क्या है कि भाई अगर हम लोग क्या है किसी गेम को खेल रहे हैं, इस गेम को कर रहे हैं, अब इसमें चौदह मीटर की लंबाई और सात मीटर की चौड़ाई दे रखी है, प्लस क्या पाँच मीटर की हाइट है। लेकिन अगर एक ही एरिए में हम लोगों ने मान लो दो या तीन टेबल लगाने हैं तो उसमें आपको छः बाई छः की चौड़ाई चाहिए। छः बाई छः की चौड़ाई का मतलब क्या है, मान लो एक टेबल यहाँ पे है, दूसरा टेबल यहाँ पे है, तीसरा टेबल यहाँ पे है, चौथा टेबल यहाँ पे है, पांचवा टेबल यहाँ पे है। अगर इतने आप लोग टेबल लगा देते हो तो उसमें आपको इसके बीच में से जो दूरी है वो छः छः मीटर की चाहिए। क्या है, छः छः मीटर की चाहिए। लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे ओलंपिक में जहाँ किसी भी और ऐसी चैंपियनशिप में आपको क्या है चौदह मीटर लंबा एरिया चाहिए और सात मीटर का चौड़ा एरिया चाहिए, और जो इसकी हाइट रहेगी आसमान से वो कितने मीटर होगी, वो पाँच मीटर होगी। ये दो चीज़ें हैं, दोनों को याद रखना कि भाई वैसे तो हमें चाहिए एरिया चौदह मीटर, सात मीटर और पाँच मीटर के अकॉर्डिंग, कि चौदह मीटर लंबा, सात मीटर चौड़ा और पाँच मीटर हाइट चाहिए ही चाहिए, है ना।
अगर उसके बिना हम लोगों ने टेबल लगाने हैं बीच में, तो उन टेबल्स के बीच में जो एरिया है वो कम से कम छः मीटर तो हमें चाहिए ही चाहिए। क्या है, छः मीटर का एरिया चाहिए चारों ओर, फिर हम लोग एक या दो सेट एक साथ लगा सकते हैं। चलो उसके बाद देखते हैं अब मैच ऑफिशियल्स कितने होंगे। मैच ऑफिशियल्स कितने होंगे? अब मैच ऑफिशियल्स का मतलब क्या है कि भाई जो लोग मैच को कंडक्ट कराएंगे, जो लोग मैच को कंडक्ट कराएंगे। अब इसमें क्या है, सबसे पहले क्या है, रेफरी रहेगा। अब रेफरी का मेन काम आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया कि भाई पूरे इवेंट को देखना है। अब उसके बिना अंपायर होगा, असिस्टेंट अंपायर होगा, स्ट्रोक काउंटर होगा और टेबल टेनिस का क्या है, रिव्यूअर होगा जो रिव्यू करेगा। अब जो ये स्ट्रोक काउंटर है या टेबल टेनिस के रिव्यूअर हैं, इनका काम क्या होगा, जैसे मान लो टाइम नोट कर लेना, ठीक है। उसके बिना क्या है कि भाई इन्होंने ये भी देखना कि मैच अच्छे से हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। ये पूरी चीज़ों का ध्यान ये रखते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, इंटरवल है भाई। अब इंटरवल कैसे होगा? अब इंटरवल का मतलब क्या है कि जब एक सेट हो गया और एक सेट के बाद दूसरा सेट होना है तो क्या होगा। अब एक सेट के बाद हमें लगभग क्या है, एक मिनट का इंटरवल मिलेगा। ये क्या है, एक मिनट का है, तीस सेकंड से लेकर सिक्सटी सेकंड तक, सिक्सटी सेकंड तक हमें इंटरवल मिल सकता है। उसके बिना जैसे ही छः पॉइंट होते हैं गेम में, जैसे ही छः पॉइंट होते हैं गेम में, तब भी क्या है, एक इंटरवल दिया जाता है हल्का सा, वो होता है थर्टी सेकंड का। छः पॉइंट हुए, एवरी सिक्स पॉइंट के बाद क्या है, स्टार्ट हो जाता है गेम में इंटरवल, जो क्या है थर्टी सेकंड का होगा, ठीक है। क्या है, थर्टी सेकंड का होगा। उसके बिना अगर कोई प्लेयर पूरे मैच में क्या है, पूरे मैच में अगर कोई प्लेयर टाइम आउट लेना चाहता है तो उसे टाइम आउट भी एक मिनट का ही मिलेगा। ये बात आप लोग याद रखना कि अगर कोई प्लेयर क्या है या फिर कोई टीम क्या है इंटरवल लेना चाहती है तो उसे इंटरवल भी क्या है, एक मिनट का ही मिलेगा। अब उसके बाद ये फिर से हिंदी में है, अगर आप लोग पढ़ना चाहते हो तो इसे पढ़ सकते हो, देख सकते हो। वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको पहले समझाई हैं। वीडियो को रोक कर देख लेना, पढ़ लेना। आगे शुरू करते हैं। अब उसके बाद क्या है, top international table, table tennis tournament है, ठीक है। ये इनमें से क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, इनमें से क्वेश्चन क्या है बहुत कम आते हैं, लेकिन फिर भी हम लोग देख लेंगे। सबसे पहले क्या है, अफ्रीकन चैंपियनशिप है, उसके बाद अफ्रीकन गेम्स हैं, अफ्रीकन कप है, फिर उसके बाद एशियन चैंपियनशिप है, उसके बाद एशियन गेम्स हैं, एशियन कप है, उसके बाद यूरोपियन चैंपियनशिप है, यूरोपियन टॉप सिक्सटीन है, उसके बाद लैटिन अमेरिकन चैंपियनशिप है, फिर लैटिन अमेरिकन कप है, उसके बाद नॉर्थ अमेरिकन चैंपियनशिप है, नॉर्थ अमेरिकन कप है, उसके बाद क्या है, ओशिनिया चैंपियनशिप है और ओशिनिया कप है। इनमें से क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं, मुश्किल से एक या दो क्वेश्चन आएंगे शायद, ठीक है, फिर भी आप लोग थोड़ा सा देख लेना, लेकिन वैसे इनमें से क्वेश्चन कम ही बनते हैं। अब आप लोगों ने वो तो कर लिया, अब जो इसकी टेबल टेनिस की क्या है लंबाई चौड़ाई आप लोगों ने देख ली थी, फिर से आपको थोड़ा सा बता दूं मैं, दो तीन चीज़ें रह गई थी उसमें। कुछ इस तरह से दिखता है हमारा टेबल टेनिस का, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, सबसे पहले क्या है, सेंटर लाइन रहती है। सबसे पहले क्या है, इसमें सेंटर लाइन रहती है, ठीक है। अब सेंटर लाइन के बाद इसमें से एक लाइन टेबल के आसमान आर पार निकलती है, टेबल के क्या है, आर पार निकलती है। तो इसमें एक चीज़ आप लोगों ने याद रखनी है कि जो ये जितना भी एरिया है ए, ये क्या है, जितना भी एरिया है ए बी सी और डी, ठीक है, ये एरिया था ना। तो अब इसमें क्या है, ए और बी के बीच की जो दूरी है आप लोग कर चुके हो दो पॉइंट सेवन फोर मीटर है। बी और डी का एरिया आप लोग कर चुके हो वन पॉइंट फाइव टू मीटर है। अब जितनी भी इसमें लाइंस लग रही हैं, जितनी भी इनमें जो लाइंस लग रही हैं, जो इनकी मोटाई है, ये वाली जो ये मोटाई है, ये याद रखना वो है दो एम एम। क्या है वो, दो एम एम है। लेकिन जो सेंटर की लाइन लगती है ये वाली, जो ये सेंटर की लाइन लगी है, ये सिर्फ और सिर्फ क्या है, तीन एम एम है। इसे याद रखना कि भाई ये क्या है, तीन एम एम की लाइन है, ठीक है। आज का हमारा टॉपिक हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। ऐसे ही और अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारी एकेडमी के साथ आप जुड़े रहो। Thank you so much.